दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tally Prime के एक बैतरीन फीचर के बारे में जिसका नाम है Price Level दोस्तो Price Level एक ऐसा फीचर है जिसकी मदध से आप अपने डिस्टिबुटर और आप अपने कस्टमर दोनों के लिए आप यहाँ पर अलग-अलग discount और अलग-अलग price का setup कर सकते हैं जिसमें जब भी आप अपने sales की entry pass करेंगे और आप यहाँ पर अपनी quantity को add करेंगे तो price और discount यहाँ पर अपने आप आपको reflect हो जाएगा आपकी sales invoice के अंदर किसी के अलावा आप यहाँ पर चाहें तो quantity based भी आप अपने discount और price को यहाँ पर setup कर सकते हैं example के लिए माल लिजे अगर आप चाहते हैं कि अगर आप 10 piece का sale किसी भी customer या किसी भी distributor को करते हैं तो यहाँ पर आप उसे कोई भी discount नहीं देना चाहते हैं इसके अलावा अगर आप यह चाहते हैं कि 10 piece से 20 piece के बीच में अगर कोई भी customer या फिर कोई भी distributor हमसे goods को purchase करता है तो इस case में हम उसे 5% का यहाँ पर discount देना चाहते हैं और इसके अलावा customer का जो price होगा वो अलग होगा और distributor का जो price होगा वो अलग होगा आपको केवल यहाँ पर quantity fill करनी है, price और discount यहाँ पर आपके sales invoice में by default reflect कर जाएगा आपको केवल यहाँ पर entry को pass कर देना है तो दोस्तो यह बहुत ही अच्छा feature है जिसकी मदद से आप अपने काम को और जादा improve कर पाएंगे तो दोस्तो चलिए इसे हम practical तरह से समझते हैं कि आप Teleprime के अंदर किस तरीके से price level का इस्तमाल कर पाएंगे तो दोस्तो price level के concept को समझने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक company create कर लेते हैं जिसका नाम हमने price level ही रख दिया है इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी company का complete address फिल कर देना है तो हम यहाँ पर अपनी company का complete address फिल कर रहे हैं इसके बाद आपको enterprise करके नीचे आ जाना है और यहाँ से आपको अपना state select कर लेना है यहाँ पर आपको अपना pin code type कर देना है तो यहाँ पर हम randomly एक pin code type कर दे रहे हैं इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी company का telephone number type कर देना है तो randomly हम यहाँ पर telephone number type कर रहे हैं और यहाँ पर आपको अपनी company का mobile number fill करते हुए enter pass करना है यहाँ पर आपको अपनी company का fax number फिल करना है उसके बाद enter pass करना है और यहाँ पर आपको अपनी company की email id फिल कर देनी है तो randomly हम यहाँ पर एक email id फिल कर रहे हैं और इसके बाद यहाँ पर enter pass करते हुए हम यहाँ पर अपनी company की website को फिल कर देंगे इतना करने के बाद हम यहाँ पर enter एंटर करके इसे accept कर लेंगे तो दोस्तों accept करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो company है वो यहाँ पर successfully create हो गई है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हमारे सामने company feature alteration की window open हो जाएगी इसमें आपको enter enter करके नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक option दिखाई देगा enable multiple price level इस वाले option को आपको यहाँ पर yes करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर enter enter करके नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और option दिखाई देगा Use discount column in invoice यानि अगर आप इसे yes करेंगे तो आपके invoice के अंदर discount का एक column increase हो जाएगा और वहाँ पर आपको अपना discount दिखाई देगा तो इस वाले option को भी हम यहाँ पर yes करते हुए enter pass करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं Taxation part के अंदर हमें यहाँ पर GST दिखाई दे रहा है तो GST को हम यहाँ से applicable कर लेंगे enter pass करते हुए यहाँ पर आपको अपना state select करते हुए enter pass करना है तो दोस्तो यहाँ पर हमने अपना GST number फिल कर दिया है इसके बाद हम यहाँ पर इसे enter करते हुए नीचे आ जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका GST R1 आपको दिखाई दे रहा है यानि आप इसे filing कप करना चाहते हैं मंतली या फिर quarterly आप इसे अपने हिसाब से select करते हुए इसे enter enter करके यहाँ पर इसे accept कर लीजे दोस्तो इतना करने के बाद यहाँ पर भी आपको control A की मदद से इस window को accept कर लेना है इसके लावा अगर आपकी company पहले से ही create है तो आप चाहें तो अपने keyboard से F11 की मदद से company feature alteration window यहाँ पर open कर सकते है और इन features को यहाँ से activate कर सकते है तो दोस्तो इसे हम फिलाल skip करके बाहर आ जा रहे है और यहाँ से हमें जाना है create वाले option पर तो create वाले option को select करते हुए हम यहाँ पर enter pass करेंगे तो दोस्तो इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक option दिखाई देगा price level का तो यहाँ पर आपको इस वाले option पर जा करके enter pass करना है enter pass करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं से पूछा जा रहा है कि आप अपना जो price level है वो किन किन logo के लिए यहाँ पर create करना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर customer और distributor इन दोनों के लिए ही एक price level setup करना है तो हम यहाँ पर इन दोनों को ही यहाँ पर type करेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर type कर देते हैं customer customer लिखने के बाद हम यहाँ पर interface करेंगे इसी तरीके से हम यहाँ पर type कर देते हैं second number पर distributor तो दोस्तों distributor लिखने के बाद हम यहाँ पर interface करेंगे आप चाहें तो यहाँ पर wholesaler भी लिख सकते हैं खिलाल हमें यहाँ पर दो ही level set करने वाले हैं, इसके बाद हम यहाँ पर enter करके इसे यहाँ पर accept कर लेंगे। दोस्तो इतना करने के बाद price level हमारा यहाँ पर setup कर दिया गया है इसके बाद हमें यहाँ पर कुछ ledgers create करने हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर stock items को create कर लेते हैं तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो stock item है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईफोन 15 है जो की electronics के group के अंतरगत आता है और इसकी जो unit है वो pieces है और इसके उपर GST का जो price है वो 18% का यहाँ पर GST हमें लगाना है तो फड़ा फड़ा हम यहाँ पर अपने stock items को create कर लेते हैं तो stock item पर जाने के बाद हम यहाँ पर interface करेंगे और यहाँ पर हम टाइप कर देते है आइफोन 15 दोस्तों iPhone 15 लिखने के बाद हम यहाँ पर एंटरप्रेस करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं Under of group हमें यहाँ पर create करना है तो यहाँ पर आप सकते हैं create का option आपको यहाँ पर दिखा ही देगा इस create वाले option पर जाकर करके आपको enterpage करना है और यहाँ पर आपको अपने आइटम का जो group है वो यहाँ पर create कर लेना है तो इसका जो group है हम यहाँ पर लिख देते हैं Apple और इसके बाद इसे enterpress करते हुए under or primary देते हुए enterpress करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं should quantity of item be added इसको आपको यहाँ पर Y press करते हुए enterpress करना है और यहाँ पर आपको अपना GST और HSA number को define करना है तो इसके लिए आपको सेलेक्ट करेंगे specify detail here और यहाँ पर इसका HSA number type कर देते हैं तो randomly हमने यहाँ पर एक HSA number type कर दिया है description में हम यहाँ पर type कर देते है mobile और taxation part के अंदर हमें आपको specify detail here को select करते हुए enterpress करेंगे और यहाँ से आपको taxable को select करते हुए इसके ओपर 18% tax रखते हुए इसे enter करके यहाँ पर इसे accept कर लेना है तो इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हमने यहाँ पर item create कर लिया है और इसका stock group भी create कर लिया है इसके बाद हमें यहाँ पर units को create करना है तो unit को create करने के लिए आपको यहाँ पर create को select करते हुए enterpress करना है और यहाँ पर unit में type कर देना आपको pieces और इसके बाद यहाँ पर enter करके आप यहाँ पर pieces को select कर लिजे और इसे Ctrl A की मदद से Accept कर लिजे दोस्तो इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा Item, Stock Group और Unit 3 नोई हमने यहाँ पर Create कर लिया है अब आपको यहाँ पर Enter, Enter करके इसे यहाँ से Accept कर लेना है तो दोस्तो यहाँ पर हमने अपने Items को Create कर लिया है Price Level Company यानि कि जो हमने अभी Company Create की है उस Company के द्वारा Mohan Private Limited को जो की Distributor है Invoice No.1 के माध्यम से यहाँ पर Sale की है जिसमें आप देख सकते हैं iPhone 15 की 20 Piece Quantity यहाँ पर Sale की गई है जिसका Price यहाँ पर आप देख सकते हैं 65,000 रुपे पर Piece है जिसके ओपर हमें 18% का यहाँ पर GST Tax लगाना है तो दोस्तों यहाँ पर हमें जो Ledger Create करना होगा वो यहाँ पर Create करना होगा Mohan Private Limited के नाम से जो की हमारा यहाँ पर Distributor होगा तो दोस्तों यहाँ से हमें Create वाले Option पर आकर के Ledger को Select करके Enter Pest करना है और यहाँ पर हमें Type कर देना है Mohan Private Limited और Enter, Enter करके इसे Under Off डाल देंगे हम Send Rate Debitter क्योंकि यह हमारा Customer है और इसके बाद आपको यहाँ पर इसे Enter Pest करते हुए नीचे आ जाना है और इसके बाद आपको यहाँ पर Enter, Enter करके इसे यहाँ से Accept कर लेना है तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Text Registration Details के अंदर आपको यहाँ पर Company का Pen Number और GST Number को आपको यहाँ पर Fill कर लेना है और यहाँ से आपको अपना GST Registration Type भी Select करते हुए Enter, Enter करके इसे यहाँ से Accept कर लेना है इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने यहाँ पर पहला लेजर कर लिया है तो दोस्तो इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं Second Question में हमने यहाँ पर जो Sale की है, वो 10 PIECES की यहाँ पर Sale की है जिसका प्राइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, 75,000 रुपए है हमने किसको Sale किया है, यहाँ से हमने इसे कस्टमर को Sale किया है तो दोस्तो यहाँ पर जो हमारा कस्टमर है, वो है Excel Enterprise तो हम यहाँ पर Second जो Leisure Create करने वाले हैं, वो Excel Enterprise का Leisure करने वाले हैं तो दोस्तो हमने यहाँ पर Excel Enterprise लिखते हुए, Enterprise कर दिया और इसे Under of Sunderly Debitter डालते हुए इसे हम यहाँ से Enter, Enter करके Accept कर लेंगे तो दोस्तो हमने यहाँ पर दो Leisure Create कर लिए हैं अपने Parties के और इसके बाद हम यहाँ पर एक ledger create करेंगे sales का जिसको under of डालेंगे हम लोग sales account के और इसके बाद यहाँ पर आपको enter enter करके इसे goods को रखते हुए इसे यहाँ से accept कर लेना है और यहाँ पर आपको एक और ledger create करना है cgst के नाम से और इसे under of डालेंगे आप duties and taxes यहाँ से आपको gst को select करना है यहाँ से आपको cgst को select करना है और इसके बाद यहाँ पर इसे enter enter करके इसे यहाँ पर accept कर लेना है इसी तरीके से आप यहाँ पर जो दूसरा ledger है वो create करेंगे sgt के नाम से और यहाँ पर duties and taxes रखते हुए, यहाँ पर आपको sgst और utgst को select करते हुए, आपको यहाँ पर इसे enter enter करके accept कर लिया है, तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमने अपने सभी ledgers को यहाँ पर create कर लिया है, इसके बाद हम यहाँ से scrap करके बाहर आएंगे, तो दोस्तो यहाँ पर stock group name के अंदर हम अपने group को select करेंगे, यानि हमने जो group बनाया था, वो apple के नाम से हमने यहाँ पर group बनाया था, तो apple को select करते हुए, हम यहाँ पर enter press करेंगे, और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, हम यहाँ पर price level दिखाई दे रहा है, कि हम किसका price पहल define करना चाहते हैं, तो मालीज हम यहाँ पर सबसे पहले customer का price level define करना चाहते हैं, तो customer को select करते हुए, हम यहाँ पर enter press करेंगे, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, applicable form, किस date से यहाँ पर applicable होना चाहिए, तो हम यहाँ आपर first April को रखते हुए enter press करेंगे, और यहाँ पर आप आपको आइटम दिखाई देगा, जो कि हमारा item है iPhone 15, iPhone 15 को select करते हुए हम यहाँ पर enter press करेंगे, enter press करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे सामने यहाँ पर quantity हम से मागी जा रही है, तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते ह और customer का नाम लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारा item है iPhone 15, जो कि अगर आप देख सकते हैं, less than 10 pieces होता है, यानि कोई भी customer या फिर कोई भी distributor, 10 piece या 10 piece से कम माल खरीता है, तो distributor के लिए जो हमारे पास यहाँ पर price है, वो यहाँ पर आप देख सकते है, 65,000 जो second condition है, वो यहाँ पर है कि अगर आप 10 piece से लेकर के, 20 piece तक कोई भी item यहाँ पर कोई भी distributor या customer purchase करता है, तो rate आप देख सकते हैं, दोनों में same रहेगा, लेकिन यहाँ पर 5% का discount उसे दिया जाएगा, जैसे माल लिजे, अगर कोई customer यहाँ पर 12 piece purchase करता है, iPhone 15 के, तो जो price होगा, वो 75,000 रुपे ही होगा, अब इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं, वही distributor अगर कोई 12 piece purchase करता है, तो उसका जो price होगा, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, 65,000 रुपे है, लेकिन इसमें उसको 5% का discount दिया जाएगा, इसी तरीके से आप यहाँ पर दे इनि 7% का हम यहाँ पर discount उसे देने वाले हैं, तो इसी चीज़ को हम यहाँ पर define करने वाले हैं अपने Teleprime के अंदर, तो आएए जानते हैं कैसे इस चीज़ को अपने Teleprime में define कर सकते हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, less than अवारी जो value है, माली जे 10 pieces थी, 10 pieces इसके उपर हमने यहाँ पर अपने customer के लिए जो हमने rate define किया था, वो यहाँ पर 75,000 रुपीस था, और उसके बाद हम इसे enter करके, यहाँ पर आप देख सकते हैं, discount फिलाल हमने यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया हुआ है, कि 10 piece तक अगर कोई भी customer हमसे कोई भी सामान खरीता ह तो उसे कोई भी discount यहाँ पर नहीं मिलेगा, इसके बाद हम यहाँ पर interface करेंगे, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, 10 piece से, यहाँ पर 20 piece तक अगर कोई भी customer यहाँ पर हमसे कोई भी goods को purchase करता है, तो जो हमारा price है, वो same रहेगा, लेकिन यहाँ पर उसे discount दिया जाएगा, तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसका जो discount है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, 5% का है, तो यहाँ पर हम 5 डालके enterprise करेंगे, तो percentage आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपने आप reflect हो जाएगा, इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारी जो third condition थी, वो य जाएगा, यहनि 7% का उसको यहाँ पर discount दिया जाएगा, तो यह तो हमारी first condition थी, जो कि हमने customer के लिए यहाँ पर apply की है, अगर और भी items के उपर आप यहाँ पर condition apply करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप उसे इसी तरीके से set कर सकते हैं, फिलाल हमने customer के लिए इतना ही define करना तो हम इसे end of list select करते हुए इसे यहाँ से accept कर लेंगे, दोस्तो इतना करने के बाद हम वापस से अपने group को select करते हुए enterprise करेंगे, और अब हम इसी तरीके से अपने distributor के लिए जो भी हमारा price level और जो भी हमारा discount है, उसे यहाँ पर फटाफ़र define कर लेते हैं, तो distributor को select करते हु 110 pieces less than के लिए हमारे पास कोई भी discount नहीं है, तो हम यहाँ पर enter pass करेंगे, यहाँ पर 20 piece को रखते हुए amount यहाँ पर same रखेंगे, और enter pass करेंगे, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा second condition थी, कि 10 piece से 20 piece के बीच में अगर कोई भी हमारा distributor सामान खरीता है, तो उसे यहाँ पर 5% का discount दिया जाना चाहिए, तो यहाँ पर मैं आपको एक बात clear करना चाहूंगा, कि आप यहाँ पर चाहें, तो अपने distributor का discount अलग रख सकते हैं, और अपने customer का discount यहाँ पर अलग रख सकते हैं, यहाँ जैसे हमने यहाँ पर 5% का discount customer और distributor दोनों के लिए रखा था, तो आप यहाँ पर चाहें तो इसे कम याँ जादा कर सकते हैं तो फिलाल हम यहाँ पर 5% रखते हुए enterprise करेंगे और यहाँ पर भी same value डाल करके enterprise करेंगे और यहाँ पर discount देंगे 7% का तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपने distributor के लिए भी यहाँ पर same इसी तरीके से यहाँ पर discount को setup कर लिया है इसके बाद हम यहाँ पर इसे एंटर करके इसे यहाँ पर accept कर लेंगे अब हमारा यहाँ पर काम complete हो चुका है अब हम यहाँ पर transaction को record करना है तो दोस्तो transaction record करने के लिए हम सबसे पहले skip करके बाहर आएंगे और यहाँ से हमें जाना है vouchers के अंदर vouchers में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने sales voucher पहले से ही open है अगर यह open ना हो तो आप यहाँ पर देख सकते हैं right side में आपको यहाँ पर sales purchase के सभी vouchers की shortcut keys और यहाँ पर आपको vouchers दिखाई दे रहे हैं केवल आपको इस पर click करना है directly आपके सामने वो voucher open हो जाएगा तो हम यहाँ पर sales voucher पर click करते हुए यहाँ पर सबसे पहले अपनी party को select करने वाले हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहली जो party हमारी वो excel enterprise है जो की हमारी customer है इसे select करते हुए हम यहाँ पर enterprise करेंगे और यहाँ पर dispatch detail के अंदर अगर आप चाहें तो अपनी फूरी information फिल कर सकते हैं हम इसे control A की मदद से accept करेंगे और यहाँ पर भी हम इसे control A की मदद से accept कर लेंगे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको price level के नाम से एक option आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि यह जो आपका Excel Enterprise है यह आपका customer है या फिर आपका distributor है तो हम यहाँ पर customer को select करते हुए enterprise करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं sales का ledger आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है sale laser को select करते हुए आपको यहाँ पर enter press करना है space press करते हुए यहाँ पर आपको अपने item को select करना है तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारी quantity हमसे मांगी जा रही है अब माली जे example के लिए हमें यहाँ पर 5 quantity press करते हुए enter press करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने एक warning आ गई है कि negative stock की क्योंकि हमारे पास stock है नहीं और हम फिर भी sale के entry पास कर रहे हैं तो फिलाल हम इसे ignore करते हुए enterprise करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 पीस तक अगर कोई भी customer या कोई भी distributor हमसे किसी भी सामान को खरीदेगा तो उसका जो price है आप यहाँ पर देख सकते हैं 75,000 ही है लेकिन discount आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी discount यहाँ पर नहीं है ले यहाँ पर 25 कर दिया 25 को select करते हुए जैसे हम यहाँ पर interface करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 7% का आपको यहाँ पर discount दिखाई दे रहा है इस तरीके से आप अपने price level को setup कर सकते हैं यानि कि यहाँ पर हमें ना तो price डालने की जूरत पड़ी और ना ही हमे यहाँ पर enter एंटर करके नीचे आ जाना है यहाँ पर अगर आप और भी items को add करना चाहते हैं तो alt c की मद्द से आप यहाँ पर और भी items को add कर सकते हैं फिलाल हम इसे यहाँ पर enter करते हुए नीचे आ जाएंगे और यहाँ से space ट्रेस करते हुए यहाँ सबसे पहले Cgst को select क करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा cgsts text यहाँ पर लग चुका है उसी तरीके से यहाँ पर हमें sgst को select करते हुए enter press करना है आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा text यहाँ पर reflect हो रहा है और उसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पर आप चाहें तो ctrl A की मदद से आप इसे यहाँ से accept कर सकते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं evable की हमारे पास information आ रही है फिलालम इसे no कर देते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने customer का price level को setup कर सकते हैं अब बात करते हैं distributor की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मोहन private limited था वो यहाँ पर हमारा distributor था तो हम distributor को select करते हुए interface करेंगे यहाँ पर control A की मदद से इसे भी accept कर लेंगे और यहाँ भी control A की मदद से accept कर लेंगे यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है distributor और इसके बाद यहाँ पर आपको sales laser को सलेक्ट करते हुए नीचे की दरफ आ जाना है यहाँ पर आपको space press करना है और same item को आपको यहाँ पर select कर लेना है यहाँ पर हम quantity fill करके देखते हैं मालिज हम यहाँ पर फिलाल दो quantity डाल करके इसे चेक करते हैं वापस से दो quantity डालने के बाद जैसे मैं यहाँ पर enterprise करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं price यहाँ पर by default अपने यहाँ reflect हो रहा है मगर discount यहाँ पर reflect नहीं हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर दो pieces के ओपर कोई भी discount setup नहीं किया था अगर हम यहाँ पर 10 से अधिक quantity input करते हैं तभी जाकर के हमें यहाँ पर discount मिलेगा तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 7% का हमें यहाँ पर discount दिखाई दे रहा है इसके बाद हम इसे enter एंटर करके इस यहाँ से cst का text यहाँ पर इस पर applicable कर लेंगे और इसी तरीके से sgst text applicable करते हुए आप यहाँ पर इसे control A की मदश से accept कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने customer और distributor के price level को और discount level को दोनों को ही आप आसानी से setup कर सकते हैं अब इसके बाद सबसे पहले मैं आपको इसका एक बार preview दिखाना चाहूंगा हम डे बुक में आने के बाद यहाँ पर interface करेंगे और यहाँ पर आपको control P press करना है और यहाँ पर preview को select करते हुए interface कर देना है Alt Z की मदश से आप इसे zoom कर सकते हैं तो दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा invoice यहाँ पर generate हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो discount है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है discount का अलग से एक column हमारा यहाँ पर define हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं taxation part के अंदर cgst और sgst भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं hsn और sack details आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है hsn number, price, rate सब कुछ आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने टेली प्राइम के अंदर price level को define कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like कमें शेयर जरूर कीजेगा